खमा खणीस हैं आप सब लोग आए होग आप सब लोग index होंगे तो आज में कउमेंट्स का प्वाइनलि क्यों कि अ Democrats करे Success जैसे रि्प्लाई कर सुको हैं वो possible नहीं हो पता हैं क्योंकि कई बार ऐसा होता ने कि हम comment देख लेते हैं और कई बार जैसे किसी काम इंट बीजि हो जाते तो हम comment देख भी नहीं पाते हैं अगर डेख भी लेते तो Hातों हात reply भी करकते हैं और फिर मारे मांड से स्लिप उजाता है वो मैंने सुचै कि आаем यह सारी कॉमेंट तो नहीं लेकिन तो है दोल Tillुब आशya सक्ता कॉमेंट करते हैं और इक कॉमेंट जो की बार बार आता है मेरे पास सी काफी बार आया है मिल पास तो वो कमेंट है कि मोना कौन है तो मैं आपको बता दू कि मोना है मेरे बड़े वाले नैनत भाईसा ना उनकी बेटी है मोना भाईसा जो कि यहां पर रहते हैं मिन्स अपने ननी हाल में रहते हैं वो आज कल वीडियो में थोड़ा कम आते हैं क्योंकि उनके 10th के भी एक्जाम है नहीं ले पाती हूं तो मैं उनको इतना वीडियो में नहीं ले पाती हूं तो Mona बाइसा है मेरे ननत बाइसा की बेटी और आपको मैं ज्यादा डिटेल में नहीं बता पाऊंगी अगने और आप लोग कामेंट करोंगे तो कोशिश करूं में बताने की बाकी Mona बाइसा मैंने आपको बता दीहें कि मेरे बड़े वाल नंत बैसा उनकी बेटी है तो यह कोमेंट आया था कि मोना शेखावत करी आया था यह कोमेंट कि मोना बैसा कोन है और दो तिन और कोमेंट आया थे लेकिन उनका मुझे प्रॉपरली नाम याद नहीं है मुझे ना मोना बैसा करी नाम याद रहा तो मोना में पुछा है कि मोना बाइसा कौन है तो ड़ो नेक्स लेते हैं कि जीजा बारे में बताए तो यह comment किया है मुझे बिंदु कवर बाइसा ने तो आपका comment का मैंने reply जो हीड़य को करते हैं कि अगर फिर भी आपको समझ में नहीं आता है अब चाहते हो कि मैं आपको प्रॉपर उसकी रैसिपी दू तो आप मुझे कमेंट कर दे ना या फिर अगर कमेंट नहीं भी करोगे तो इस बार जब भी मैं ऑईल बनाऊंगी ना नेक्स ताइंग जिसे यह खतम हो जाएक उसके बाद में बनाऊंगी ना तो आप सब लोगों के साथ थंडिट परसंट शौर मैं शेयर कर दूंगी उसकी ऑईल की रेसिपी तो यह बहुत कॉमेंट है कि जीजा आपके व्लोग बहुत अच्छे होते हैं लेकिन आप रोज व्लोग पहला करो तो अभी तो मैं वेसे रोजे व्लोग डाल रही हूं बीच-बीच में कभी स्किप हो जाता है क्योंकि कभी ऐसा होता है ना कि आप जैसे डेली व्लोग कर रहे हों और कभ जैसे काम के साथ में व्लोग बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है तो फिर नहीं बन पाता है लेकिन मैं पूरी कोशिश करती हूं अपनी कि में डेली व्लोग लेकिया हूं अभी तो बिसे डाल रहे हो मैं जैसे कभी-कभी बीच में इसकीप हो भी जाता है तो उसके होंगी कर भी रही हूं कि मैं डेली व्लोग डालुँ और मेरी भी इच्छा होती है कि मैं सब दूड़ एस wij जूड़ी ही रहूं कैसी को दिना पहुज़े ब है यह है प्रिया राठोर बाईसा थैंक यू सो मच आपके मुझे बहुत सारे कॉमेंट्स आते हैं आपके बहुत ही अच्छा अच्छे कॉमेंट्स आते हैं तो अच्छा अच्छे कॉमेंट्स करने के लिए थैंक यू सो मच आप और आपने मुझे बोला है कि जी आप रेसीपी के वीडियो बें डाला करो तो रेसीपी के वीडियो भी अगर आपको किसी जैसे कि परस्नली रेसीपी चाहिए न तो आप मुझे कॉमेंट कर देना मैं उसकी रेसीपी दे दूंगी आपको लेकिन रेसीपी क्या है कि अलग से या तो चैनल पनाना पड़ेगा मुझे इसी चै को और सकती हुँ लेकिन अगर आप जैसे बोलो न que की रेसीपी के वीडियो बना के डाल रहे सकती है कोई-कले कुछ बर में लुघ कर कि शेर करनी है तो हमन चाहिए तो थैंक यू सो मच प्रियारा थोड बाईसा और उसके बाद में नेक्स्ट है यदुवन्षी खुडानिया का मैसेज है कॉमेंट है कि आपके हस्बेंग क्या करते हैं तो मेरी हस्बेंड मेरे हस्बेंड की गॉर्मेंट जोब तो नहीं है लेकिन हां गॉर्मेंट से भी अच करुरिया तो अभी वो खते लोक एंप तो सब्सक्राइब वोग दोनि उसली वाला श्टो के अब एक पूच्छ पोमेंट कर दोगा थे inverter सब्सक्राइब है पूछा है कि इसा डिला में भी लोग रहते हैं लेकिन मेरा प्रॉपराभार पीर से औहुंज में लोग पि युटा तो मारे विय्षान यह बइनीत के पासे कोण कोओं करान से पास पहुं यह यह रहुझने और प्रोपर है सुर्दना चोहाना तो हम लोग पीकाने में स्टेक करते हैं तो यह हो गया आपका कॉमेंट और उसकी बाद में है यह नाम है एक राठोर गेमिंग के नाम से है उनका चैनल का नाम है यह उनका खुद का नाम मुझे नहीं पता है राठोर गेमिंग के नाम से है तो इन्होंने पुछा है कि भावी सा आपकी income शुरू हो गई क्या सो बना मेरी income अभी तो नहीं हुई है लेकिन जल्दी ही हो भी जाएगी बहुत जल्दी हो जाएगी जल्दी नहीं बहुत ही जल्दी हो जाएगी income भी शुरू so thank you आप सब लोग का comment करने के लिए तो ये तो होगे comment जिनका मैं reply मैंने किया और ये वो comment है जो अभी इन एक दो महिने के अंदर आये में जो पहले वाले comment से तो देखो उनका तो मैं reply नहीं कर सकती हूँ लेकिन अब जो भी आप comment करोगे उसका मैं आपको reply वीडियो के थूँ दे दूँगी या फिर व्लॉग के थूँ दे दिया करूँगी मैं आपको reply पर मुझे यसा लगते है कि वीडियो के थूँ ज़्यादा बेस्ट रहता है comments का reply करना ओर एक दो ती मेरे पस पते ऐसे comment आते हैं जो प्रियाव आईसा है उन्होंने भी उन पे comment किया है कि योगे श गांधी के नाम से है उनका comment मेरे पास आया हुआ है और एक मार नहीं उनका comments बहुत बार आया हुआ है मेरे पास कि जिजा अब या अपनी दोनों कि मैं भी comfortable रहूं वीडियो बनाने में क्योंकि ऐसे uncomfortable वीडियो मुझे अच्छे नहीं लगते हैं बनाने कि क्या मैं दिखा हूँ और अगर जुए होए नहीं तो मैं कहां से दिखा हूँ तो यह मुझे थोड़ा genuine नहीं लगा तो इसका मैं क्या ही reply करू और क्या ही मैं वीडियो बनाओ इसके बारे में तो तो sorry योगेशी और एक मेरे पास comments आता है इनका भी मेरे पास बहुत comment आया और एक comments मेरे बहुत बार आता है कि जीजा आप साटन का लहंगा पहन के और घर की सफाई का वेडियो बनाओ तो यह मुझे थोड़ा genuine नहीं लगा वीडियो तो जैसे कई vlogs होते दिन में मेरा लहंगा साटन का पहना वह होता है लेकिन क्या मैं सफाई का वह उनका कहना यह है कि जीजा आप साटन का लहंगा और प्रोब पर सफाई का वीडियो बनाओ तो इसमें मुझे थोड़ा uncomfortable लगता है तो देखो जिस चीज में मैं comfort नहीं हुना तो ऐसे वीडियो मुझे थोड़ा बनाने भी comfortable नहीं लगता और ऐसे वीडियो में share भी नहीं कर सकती हूँ तो थैंक्यू सो मच बना और 22 आपने इतने अच्छे अच्छे comments किये और मैंने पूरी कोशिश की है आपके comments का reply करने की और जिनके अगर comments रह गए हो क्योंकि मैंने इन एक दो महिने के comments क reply की है जिनके भी comments रह गए हो तो आप प्लीज वापस मुझे comment box में वापस से comment कर दे थैंक्यू सो मच मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई-बाई-बाई-टिक कर खमा करें